मंगलम पंचपरमेष्टि मंगलम तीर्थंकरम मंगलम विश्वजिन्धर्मं मंगलम वीरशासनं मंगलम वीरशासनं। यस्य स्वयं स्वभावाप्ति रभावे कृष्णकर्मणः तस्मै संज्ञानरूपाय नमोस्तु परमात्मने, नमोस्तु परमात्मने। इष्टोपदेश सच में बहुत महान ग्रंथ है। मैं बार-बार लोगों से कहता हूँ कि आप इसे पढ़ो, इसका अध्ययन करो। बहुत कम श्लोक हैं और आपकी भाषा जो आपने स्कूल में पढ़ी होगी संस्कृत भाषा, थोड़ा बहुत पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। उस भाषा में यह लिखा हुआ ग्रंथ है। सैंतालीस नंबर के श्लोक में जो बात चल रही है, व्यवहार बहि स्थिति, व्यवहार चारित्र से बाहर ठहरे हुए, मतलब व्यवहार चारित्र से बाहर आ गए तो कहाँ जाएंगे? कहाँ जाएंगे? व्यवहार चारित्र से बाहर आएंगे तो हम्म निश्चय में जाएंगे, निश्चय चारित्र में जाएंगे। जब आपसे कहा जाएगा निश्चय चारित्र से बाहर, तो कहाँ पर आ गए? व्यवहार चारित्र में। व्यवहार चारित्र से बाहर तो कहाँ आ गए? दोनों में एक ही चीज लगी है ना। तो दो तरीके हैं, मैं अपने आत्म ध्यान में जाऊं तो व्यवहार छूट जाए, या व्यवहार को छोड़ दूं तो आत्म ध्यान में चला जाऊं। ठीक है ना। मुझे असली हीरे हाथ में नहीं आए तब तक नकली हीरे से प्रेम है, और नकली हीरों को ही असली हीरा मानने का जो भ्रम है वो तो नहीं है, वो भ्रम नहीं है। वो भ्रम रहेगा तो मिथ्याचारित हो जाएगा। मुझे पता है ये नकली हीरा है, पर उससे क्या है? प्रेम है, उससे क्या है? राग है। लेकिन जैसे असली हीरा आ गया तो इस हीरे से प्रेम क्या होगा? दूर हो जाएगा और अपने आप ही। पर नकली हीरे से प्रेम नहीं होगा, नकली असली हीरे से प्रेम नहीं होगा, असली हीरे का तो अनुभव होगा।
क्या होगा? अब असली मिलने के बाद उससे प्रेम कौन करेगा? उसको तो पहन करके उसका अनुभव किया जाएगा कि क्या, कैसा लगता हूँ, उसका अनुभव होगा। यही बात कही जा रही है कि यदि व्यवहार चारित्र छोड़ दिया जाए तो निश्चय चारित्र में आ जाएंगे, और निश्चय चारित्र आ जाएगा तो व्यवहार चारित्र अपने आप ही छूट जाएगा। लेकिन इच्छा पूर्वक ही छूटता है, इस बात का भी ध्यान रखना। सामायिक करते हो तो सामायिक करने के लिए पहले इच्छा करना पड़ती है, तब जाकर सामायिक होती है। कायोत्सर्ग करना है तो कायोत्सर्ग करने की आपको इच्छा होगी कि अब मैं कायोत्सर्ग करूं, सामायिक अब मैं करूं, अब मैं ध्यान करूं, तो ये करने की आपको इच्छा होगी। तो इच्छा पूर्वक सामायिक होगी, इच्छा पूर्वक कायोत्सर्ग होगा, इच्छा पूर्वक ध्यान होगा। हाँ, ये बात अलग है कि सामायिक में, कायोत्सर्ग में, ध्यान में इच्छा ना हो, उसमें इच्छा ना हो, ये हो सकता है। लेकिन प्रारंभ करने के पहले इच्छा तो, अब पद्मासन लगाना है, खड़गासन होना है, कैसे हाथ लटकाना है, क्या करना है, ये सब आप इच्छा पूर्वक करोगे नहीं करोगे? इसमें आप विकल्प लाओगे नहीं लाओगे? तो ये विकल्प तो आएगा, ये व्यवहार चारित्र है। अब ये विकल्प हमने समाप्त कर दिया, निर्विकल्प हो गए, तो हमारा कौन सा चारित्र हो गया? निश्चय चारित्र हो गया। जो निर्विकल्प की बात भी की जा रही है, वो निर्विकल्प की बात भी की रही है, सांसारिक विकल्प न होने का नाम निर्विकल्पता है, वो निर्विकल्पता है। शुद्ध उपयोग की दशा में भी विकल्प है, श्रुत ज्ञान का विकल्प है। शुद्ध उपयोग में भी शुद्ध ज्ञान का चिंतन चल रहा है, भगवान की वाणी का, आगम का, अध्यात्म का चिंतन चल रहा है, उसमें भी हम संक्रांति करते रहते हैं, अर्थ की, पद की, व्यंजन की, शब्द की, और कभी मन से, कभी वचन से, कभी काया से, उसमें अपने आप को स्थिर करते हैं। लेकिन वो दशा भी निर्विकल्प दशा मानी गई है। किस अपेक्षा से? सांसारिक विकल्प नहीं है, व्यवहार चारित्र का विकल्प नहीं है, इस अपेक्षा से निर्विकल्प दशा मानी गई है। लेकिन शुद्ध ज्ञान की अपेक्षा से देखा जाए, जहां मनोपयोग कर रहे हैं, मन का उपयोग, मन को उपयोग में लगा रहे हैं, तो वो दशा भी हमारी जो है विकल्पात्मक भी है। आई समझ में ना? जायते परमानंदः कश्चित योगिन योगिनः, योग योगिनः, मुनि के योग द्वारा योगेन योग के द्वारा, योगिनः योगियों के योग के द्वारा, किसके द्वारा? कौन से योग हैं? मन, वचन और काया, ये तीन योग हैं। इन तीनों योगों के द्वारा कश्चित परमानंदः जायते। कश्चित कोई, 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 कश्चित कोई अपूर्व परमानंदः परम आनंद जायते उत्पन्न होता है। परम आनंद उत्पन्न होता है जब मुनि अपने 28 मूल गुणों का पालन करने का विकल्प भी नहीं करते हैं। कहते हैं कश्चित कोई ऐसा समय है, वो अपूर्व समय है जिसमें उनको परमानंदः जायते। क्या उत्पन्न होता है? परम आनंद उत्पन्न होता है। आप मुनिराज को आहार दान देते हो तो आहार दान देते समय आप थोड़ा सा सोचिए और विचार कीजिए। गुरु जी आ रहे हैं और आप प्रगान कर रहे हैं, स्वामी आत्रो अत्रो तिस्रो, बहुत चौके लगे हो और आपका भी चौका लगा हो, और गुरु जी आकर के आपके पास आके खड़े हो गए, तो आपको आनंद मिला कि नहीं मिला बताओ? मिला। और फिर आपके हाथ से एक एक ग्रास ले रहे हो शोधन करके, तो आपको आनंद मिल रहा नहीं मिल रहा? मैं ये बात नहीं पूछ रहा आपसे, मैं तो आपसे ये बात पूछ रहा हूँ, जिस समय तुम्हारे सामने गुरु का प्रगान हुआ या तुमने अपने हाथ से मुनिराज को आहार दान दिया, क्या उस समय तुम्हें ये विकल्प आया कि आज मेरा इतना पैसा खर्च हो गया चौके में, कितनी मेहनत से मैंने चौका लगाया, कितना मैंने पैसा खर्च किया, मैं दूध लेके आया, सब्जी लेके आया, फल लेके आया, ये किया वो किया, क्या ये कोई विकल्प आया? बोलो, नहीं आया ना। तो तुम्हें क्या आया? क्या आया? तुम्हें तो आनंद आया। तो जो आनंद है वो तुम्हारा जो पैसे संबंधी वाला विकल्प नहीं हुआ तो आनंद आया। जो तुमने श्रम किया, दान पुण्य के लिए खर्च किया, उसका तुम्हारे मन में उपयोग में नहीं आया तो आनंद आया। तो तुम्हारे उपयोग में क्या रहा? तुम्हारा मन उस समय बड़ा प्रफुल्लित था, तुम्हारे वचन उस समय बहुत अच्छे थे, और उस समय तुम्हारी काया जो थी पड़गाने में और आहार दान देने में शुभ उपयोग में लगी थी। तुम्हारा मन, तुम्हारा वचन, तुम्हारा काया तीनों ही भक्ति में रंगी हुए थे।
मन भी रंगा हुआ था, वचन भी रंगा हुआ था और काया भी रंगी हुई थी। किसमें? भक्ति में। उस समय व्यापार में नहीं रंगी हुई थी, उस समय क्या खर्च हुआ इसमें नहीं रंगी हुई थी, इस कारण तुमको आनंद मिला, वो तत्संबंधी विकल्प नहीं रहा। आई सुन में? तो योगेन, तीनों योगों के द्वारा परमानंद जायते, क्या मिलता है? अरे भले प्राणी, जब तुझे दया और दान करने में इतना आनंद मिलता है, हम्म, और तेरे सारे बाह्य विकल्प छूट जाते हैं, तो सोच, जब मुनिराज 28 मूल गुणों का पालन करते करते जब अपने में जाते होंगे तो कितना परम आनंद की प्राप्ति होती होगी। आम, आम खाया? हम्म, तो आम खाने के पहले आम का बहुत विकल्प करना पड़ता है, कहाँ से लाना है, कौन सा आम लेना है, दशहरा आम, दशहरी आम, हम्म, और हापुस आम, रत्नागिरी आम, लंगड़ा आम, कौन सा आम, कितने आम होते हैं और कितना लेना है, 1 किलो 2 किलो, कितने आम लेने हैं, ये सब आम संबंधी कितना विकल्प था। और जब उसको खाना प्रारंभ किया और जैसे ही मुख में उसका स्वाद गया तो उस समय न लंगड़ा आम, न हापुस आम, न कलमी आम, न रत्नागिरी आम, कोई आम नहीं। और कौन सी दुकान से लाए थे, कितने में खरीद के लाए थे, सारे विकल्प। लेकिन आम का स्वाद चाहिए हो तो इतने विकल्प तो चाहिए चाहिए। यदि आम का स्वाद लेना है ब्रह्मचारी जी, यदि आम का स्वाद लेना है तो इतने विकल्प तो प्रारंभ के करने ही पड़ेंगे। लेकिन जिस समय आम का स्वाद आएगा तो वो सारे के सारे विकल्प भी क्या हो जाएंगे, दूर हो जाएंगे। निश्चय का आनंद लेना है, परमानंद का आनंद लेना है, तो ये 28 मूल गुण संबंधी विकल्प तो पालन करने ही पड़ेंगे, विकल्प तो रखने ही पड़ेंगे। और जैसे ही उसका आनंद आया तो इसके विकल्प भी सीढ़ी में एक कदम ऊपर, ऊपर रखो तो नीचे की सीढ़ी छूट जाती है, छोड़ना नहीं पड़ती है। चलते चलते आगे कदम बढ़ाओ तो पीछे वाला पैर अपने आप उठ जाता है, आगे चला जाता है, पीछे छूट जाता है।
आगे का विकल्प, पीछे का छूट जाता है। ऐसे यहाँ पर कह रहे हैं कि आत्मनिष्ठता का फल क्या है? कल बताया था पर से अनुराग, परसों बताया था पर से अनुराग का फल क्या था? चतुर्गति। और आज कह रहे चतुर्गति नहीं। बोलो भैया, चतुर्गति से उठ के ऊपर कौन सी गति है? पंचम गति। पंचम गति कौन सी है? मोक्ष गति, सिद्ध गति। और सिद्ध गति कैसी है? परमानंद। कैसी है? जहां पर क्या है? परम ही आनंद की प्राप्ति है, ऐसा परमानंद सिद्ध गति है। तो कह रहे कल तुम चतुर्गति के आनंद में थे, मतलब दुख के आनंद में थे, दुख भी तुम्हारा आनंद ही है, ठीक है ना। और आज तुम आत्मनिष्ठ में होने से, आत्मनिष्ठ होने, अनु, आत्मा का अनुष्ठान करने से, महाराज जी आशीर्वाद दो, बोले क्या है? आज शांतिनाथ विधान का अनुष्ठान करने जा रहे हैं। भाई अनुष्ठान तो करेगा, शांति मिलेगी नहीं मिलेगी पहले ये बता। महाराज थोड़ा घर में बहुत हलचल है, आपस में लोग बोलचाल नहीं करते हैं, शांतिनाथ विधान करते हैं और इस अनुष्ठान से शांति मिल जाएगी। मैंने कभी नहीं मिलेगी। यदि ऐसी मिल जाए तो ये तो बहुत सस्ता सौदा है। दो हज़ार का पंडित, तीन हज़ार का संगीतकार और पाँच हज़ार की सामग्री, ग्यारह हज़ार में घर में शांति लेके आ जाओ। है ये तो बहुत सस्ता सौदा है ना, ऐसे नहीं मिलती है। अपने अंदर से क्रूरता खत्म करो, अपने अंदर से कसाएं शांत करो, अपने अंदर से क्षमा भाव, भाव धारण करो, वीर बनो, कायरता हटाओ और एक शब्द कहो, तुम सही मैं गलत, सब ठीक। भैया मैं ही गलत था, तुम सब सही हो, बहुत बढ़िया। अब हो गई शांति। इतने शब्द में तो शांति होनी थी और तुम पूरा पचास पेज पढ़ के आ गए, शांति नहीं हुई। तो क्या करें महाराज जी, कल से शांति विधान बंद करें? नहीं करो ना, पर वो शांति के लिए नहीं, अपने आत्म शांति के लिए। शांतिनाथ भगवान से लगाव है, उनके गुणों के प्रेम है, उनके गुणों के प्रेम की भक्ति करो ना, क्या दिक्कत है? उन गुणों को पाने के लिए भक्ति करो ना, सारे विधान करो, गुणों में अनुराग रखने के लिए, हे प्रभु ऐसे गुण हम में प्रकट हो इसलिए करो ना, लेकिन इसलिए मत करो कि तुम्हें घर में शांति हो जाएगी, कभी नहीं होगी। घर में शांति तुम्हारे विचारों से होगी, तुम्हारी अच्छी सोच से होगी, सकारात्मक सोच से होगी, पॉजिटिव सोचोगे तो होगी। और प्रभु ने ऐसा ज्ञान दिया है, उस ज्ञान का उपयोग करो।
हम्म, तो कह रहे हैं भैया योगी अपने योगों के द्वारा कश्चित परमानंद जायते, कोई अपूर्व आनंद को प्राप्त करता है जब वह बाहर के विकल्प में नहीं जाता। देखो योगी को अशुभ में तो नहीं जाना है, रहना शुभ में है, लेकिन शुभ में रहते रहते वो शुद्ध में चला जाए तो उस समय परम आनंद की प्राप्ति होती है, क्योंकि शुभ का विकल्प भी कहीं ना कहीं दुख का ही कारण है, क्योंकि शुभ भी आकुलता ही है। महाराज जी बड़ा आकुलता हो रही, क्यों? पाँच दिन से मंदिर नहीं जा पाए, चाप नहीं कर पाए, पूजा नहीं कर पाए, पाठ नहीं कर पाए। देखो शुभ भी विकल्प है, दुख दे रहा है, लेकिन ऐसा विकल्प भी सही है जब तक शुद्ध नहीं हुआ, जब तक शुद्ध की प्राप्ति नहीं हुई है। शुभ का विकल्प सही है, क्योंकि शुभ का विकल्प नहीं करोगे तो अशुभ का विकल्प आएगा। तो अशुभ के विकल्प का इलाज करने के लिए शुभ का विकल्प हमने पकड़ा, लेकिन शुभ के विकल्प में ही संतुष्ट नहीं होना, क्योंकि ये विकल्प है, निर्विकल्प होना है, शुद्ध की ओर जाना है। बुखार आया है तो ऊपर से पट्टी लगाओ, ठीक है, थोड़ा सा गर्माहट कम हो जाए, ठंडक पट्टी लगा लो, लेकिन ये इलाज परमानेंट नहीं है, काढ़ा पीना पड़ेगा, औषधि खाना पड़ेगी। अंदर से जो बुखार है उसे तो व्यवहार चारित्र जो है ऊपर से पट्टी लगाना है, मलहम लगाना है, लेकिन अंदर से औषधि खा, खा के, औषधि खा के अंदर से इलाज करना, बीमारी को नष्ट करना, बीमारी को दूर करना, ये निश्चय चारित्र है। अब बताओ, बाहर से गर्म पट-, ठंडी पट्टी लगा के बुखार ठीक कर लिया थोड़ा सा, तो क्या आपकी कमजोरी दूर हो जाएगी? क्या आपको स्वस्थता मिल जाएगी? वो तो एक क्षण भंगुर चीज थी, वो तो एक क्षण के लिए बात थी। व्यवहार चारित्र बाहर से उपचार है, कुछ समय के लिए उपचार है, परमानेंट आनंद देने वाला नहीं है। कह रहे हैं व्यवहार बहि स्थिति, जब वो बाहर से व्यवहार से बाहर हो जाता है और धर्म का निश्चय का काढ़ा पी लेता है, तो अंदर का बुखार शांत हो जाता है, समाप्त हो जाता है और उसे परम आनंद की प्राप्ति होने लगती है। ये बात बहुत सुंदर कही गई है, शेष पे से और लेंगे, आज इतना ही। जावाणी के ज्ञान से सूझे लोकालोक, शोवाणी मस्तक धरूं सदा देत हूँ धो। हे jinvani भारती तो हे जपो दिन रेन, जो तेरी शरणा धरे सो पावे सुख चैन। सबको बहुत मंगल आशीर्वाद।
कार्यक्रम पाठशाला के पुण्यार्जक थे श्री दिगंबर jain mandir, लोधी कॉलोनी, दिल्ली।